भारी बरफवारी के चलते शिमला में चन जीवन अस्त-व्यस्त होकर रह गया है जिसके चलते जो लोग शिमला विभिन कारण के लिए गए हुए थे वे अब अपने बापसी की रह देख रहे हैं बर्फबारी हटने के बाद सडक मर खुलने पर ही यह संबब हो पाएगा शिमला से विभिन स्थानों के लिए रवाना होने वाली बसें भी नहीं चल पा रही है इसके अतिरिक्त कडाके की ठंड ने भी लोगों को घर में दुगने के लिए मजबूर कर दिया है एक दिन मौसम साफ रहने के बाद अब पुना दो दिनों के लिए मौसम विभाग द्वारा मौसम ख्राब रहने वा बर्फबारी की संभावना व्यक्त की गई है जिसके चलते अभी कुछ दिन सर्द मौसम वा बर्फबारी के महौल का सामना करना पड़ेगा प्लाइटीब के लिए शुवला से अब से की रिपोर्ट